प्रिय साथियों, मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं ज्योतिष और समाधान। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। tijori हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण वस्तु है। tijori में हम अपना धन एकत्रित रखते हैं। आजकल बैंक में पैसा रहता है, लेकिन घर में पैसा रखने की आदत भी कुछ बड़े परिवारों को होती है। दो चार लाख रुपए घर में पड़े रहते हैं खर्चे के लिए, नौकरों की तनख्वाह के लिए वगैरह वगैरह। तो tijori किस दिशा में रखने से हमेशा भरी रहती है? परफेक्ट दिशा कौन सी है tijori की? वैसे tijori भरेगी आपके पराक्रम से, आपके काम करने से, लेकिन ज्योतिष के वास्तु के भी कुछ फैक्ट्स हैं, उन पर भी चर्चा कर लेते हैं। तो यह कहना चाहिए कि tijori घर में किस दिशा में रखना सबसे शुभ रहेगा ज्योतिष शास्त्र के अनुसार। लेकिन इससे पहले मैं विषय को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, ज्योतिष दिखाने के लिए और अच्छी श्रेणी के राशि रत्न खरीदने के लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर, मेरा व्हाट्सएप नंबर आपके सामने स्क्रीन पर। tijori में कुबेर भगवान की एक छोटी सी प्रतिमा या कुबेर यंत्र अवश्य रखें। पहले तो इस बात को समझें। tijori जहां पर धन रखा जाता है, जो लक्ष्मी देवी का प्रतिनिधित्व करता है पैसा, टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए। किसी भी दृष्टिकोण से आपकी tijori खंडित नहीं होनी चाहिए। उसमें पीला, लाल या सफ़ेद या मिक्स रंग होना चाहिए, हरा भी चल सकता है। और आपकी tijori हमेशा उत्तर पूर्व या उत्तर दिशा में होनी चाहिए, और ज़्यादा बढ़िया है कि उसका मुख दक्षिण दिशा में खुले, तो यह ज्योतिष के दृष्टिकोण से, वास्तु के दृष्टिकोण से बेहद शानदार डायरेक्शन है। मैं कामना करता हूं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब।